हेलो गुड इवनिंग ट्रेडर्स, नमस्ते। एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ट्रेडर्स, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे एक वोलेटाइल या साइडवेज मार्केट को हमें अप्रोच करना चाहिए, कैसा हमारा माइंडसेट रहना चाहिए, कैसे मार्केट को ट्रेड करते हो जहां पर कोई बड़ी मूवमेंट्स नहीं आ रही हैं, लेकिन दोनों तरफ ऊपर और नीचे दोनों तरफ हमें वोलेटाइल स्विंग्स दिखते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं, Bank Nifty और निफ्टी दोनों का डिस्कशन करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर हम आज Price Action एनालिसिस करने वाले हैं कि आज के दिन में क्या हुआ। तो आज की ओपनिंग कहाँ पर मिली, हमें इस जगह के आसपास मिली थी। मॉर्निंग स्ट्रीम में क्लियरली डिस्कस किया गया था कि हमें बाइंग नहीं करना है। अब देखो यहाँ से मार्केट डायरेक्ट नीचे की तरफ आता है। मैंने क्या कहा था कि मैं जे अगर बाइंग करना होगा तो डायरेक्ट नहीं कहूँगा, बट अगर नीचे आता है तो इस कहीं लेवल के आसपास, डे लो के आसपास से मैं बाइंग का अटेम्प्ट करूँगा। देखो मार्केट यहाँ पर नीचे आता है और फिर यहाँ पर आपको एक ज़बरदस्त बाइंग का मोमेंटम देखने को मिला। मॉर्निंग में पहला ट्रेड मेरा यहीं कहीं के आसपास था और ये पूरी रैली जो रिवर्सल वाली थी उसको मैंने यहाँ पर कैप्चर करी थी बहुत अच्छे तरीके से, और I hope आपने भी कैप्चर किया होगा। ये हमारे कंप्लीट प्लान के अकॉर्डिंग ही ये ट्रेड चला था। अब बात करते हैं आगे क्या हुआ। मार्केट यहाँ से आता है, नीचे की तरफ आता है और ऊपर जाता है। फिर यहाँ आने के बाद मार्केट में हमें एक वोलेटिलिटी देखने को मिली। ये वोलेटिलिटी क्यों थी? क्योंकि एक रेजिस्टेंस लेवल था, मार्केट वहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा था। और जब मार्केट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा देर कंसोलिडेट कर लिया था, उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा था कि मे बी मार्केट अगर इसको ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो हमें एक अच्छा बाइंग साइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो इस जोन में मैं कंप्लीटली न्यूट्रल होके बैठा था, लेकिन जैसे ये जोन ब्रेक होती है वैसे हमारा कंसोलिडेशन बॉक्स सेटअप भी है, जिसके बारे में यूट्यूब में मैंने पहले ही बता रखा है आपको। तो हमें एक अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल सकती थी, बट यहाँ पर ये नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करता है, तो ऊपर ब्रेकडाउन करे या नीचे ब्रेकडाउन करे फ़र्क नहीं पड़ता है, जिधर भी ब्रेकडाउन आता है उधर एक बड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि दोनों साइड यहाँ पर स्टॉप लॉस पड़े होते हैं, तो जिधर भी स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है उधर एक बड़ी मूवमेंट देखने को मिलती है। अगर यहाँ पर इस वाले मूवमेंट को मैंने किस तरीके से कैप्चर किया ना, आज मतलब आप मान लो मैंने मेजर सारी मूवमेंट्स कैप्चर करी, बस मेरे को ये मूवमेंट जो आई ना, ये वाली मूवमेंट वो मिस हो गई मेरे से, और यहाँ पर मेरा एक एस एल हिट हो गया। तो दिन में आज मैंने छः सात ट्रेड किए थे, मतलब मैं स्कैल्पिंग कर रहा था, ज़्यादा बड़े बड़े प्रॉफिट्स वाले ट्रेड नहीं थे क्योंकि ढाई सौ पॉइंट के पीछे मार्केट था। तो छः सात ट्रेड में एक में मेरा केवल एस एल हिट हुआ और ये वाला मूव मिस हुआ मेरे से। बाकी मैंने ये भी कैप्चर किया, ये भी कैप्चर किया, जब यहाँ से जा रहा था तो इसके बीच में भी ट्रेड लिया, यहाँ पे भी मैंने ट्रेड लिया और इस वाले मूव में भी मैंने ट्रेड लिया। तो बड़े प्रॉफिट्स तो नहीं हो रहे थे क्योंकि मैं क्वांटिटी लिमिट में करके चल रहा था, बट यहाँ पे सारे ट्रेड सही जा रहे थे। बट यहाँ पर एक स्टॉप लॉस गया मेरा इस जगह के आसपास बाइंग साइड में, और वो भी स्टॉप लॉस क्यों गया, क्योंकि मार्केट में जो प्रीमियम का चार्ट था ना वहाँ पे गड़बड़ आई थी। आप जाके कॉल साइड का चार्ट देखना और Bank Nifty का चार्ट देखना, दोनों आप साइड बाय साइड लगा लेना। और वो टाइम था करीब तीन बजे से कुछ मिनट पहले का, मुझे एग्जैक्ट टाइमिंग याद नहीं है, शायद वो 245 या 250 का टाइमिंग था। आप देखना मार्केट ऊपर गया, Bank Nifty यहाँ पे, ये Bank Nifty का चार्ट है, Bank Nifty नीचे आया और यहाँ से रिट्रेस करके Bank Nifty ऊपर गया डे हाई के आसपास तक, बट जो ऑप्शन चार्ट था उसमें कोई भी मूवमेंट नहीं आई। और फिर यहाँ पे जैसे ही बड़ी दो कैंडल्स बनी, ऑप्शन चार्ट बहुत तेज़ी से फॉल कर गया। और मैं एसएल सिस्टम पे लगा के रखता नहीं हूँ, आप लोगों को मालूम होगा, तो यहाँ पे एग्जिट करते करते स्लिपेज में ज़्यादा पॉइंट चले गए यहाँ पे, वरना ये भी एसएल मेरा या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट निकलता या फिर इसे भी मैं प्रॉफिट में बुक कर रहा था, बट प्रीमियम में बिल्कुल मूवमेंट नहीं था। और जनरली ऐसी क्यों होता है पता है, क्योंकि हॉलीडे है, एक दिन छुट्टी है, तो प्रीमियम एडजस्टमेंट कभी भी आ जाता है किसी भी एक रैंडम टाइम पे, खासकर जब मार्केट क्लोज होने वाला होता है उस टाइम। तो उस टाइम थोड़ा सा एडजस्टमेंट हुआ प्रीमियम में और फिर ये चीज़ कंट्रोल नहीं कर पाया मैं और थोड़ा सा मार्केट हाथ से फिसल गया और यहीं पर एसएल भी हो गया, और मतलब इस जगह के आसपास मेरा एसएल हुआ था शायद। और उसके बाद मार्केट जब यहाँ से गिरा ना, तो ये मूव मैं क्यों नहीं कैप्चर कर पाया, ये मूव मैं इसीलिए कैप्चर नहीं कर पाया। मैं एक मिनट चार्ट में चल के आपको दिखाता हूँ। अगर एक मिनट के चार्ट में जाऊँ, अब देखो मार्केट गिर रहा था और गिरते टाइम मार्केट ने यहाँ पर एक गैप छोड़ दिया। ये गैप आपको यहाँ पर नहीं नजर आ रहा होगा, बट अगर मैं निफ्टी के चार्ट में जाता हूँ, ये देखो निफ्टी के चार्ट में आ गया, और यहाँ पर अगर मैं एक मिनट का टाइम फ्रेम लगाता हूँ, ये देखो आप, ये काफ़ी एक बड़ा गैप मार्केट ने छोड़ दिया था। तो जनरली मार्केट में जब भी गैप होता है, मार्केट की टेंडेंसी होती है कि गैप को फिल करने की। तो ये जो वन वे मोमेंटम आया ना, ये मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था। मुझे लग रहा था ये गैप फिल हो जाएगा। अगर ये गैप फिल होता और मार्केट इस कहीं ट्रेंड लाइन के आसपास आके मुझे ट्रैप ट्रेडिंग का सेटअप दिखता तो क्या पता ये भी रैली कैप्चर हो जाती, बट कोई बात नहीं, कुल मिला जुला के दिन काफ़ी अच्छा रहा। और मैं आपको यही बताने के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि आखिर ऐसे मार्केट्स को हमें अप्रोच कैसे करना होता है। कुछ छोटी छोटी डिटेल्स जो मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला चीज़ ऐसे मार्केट्स में ये होता है कि अगर आपको एक बार कोई रेंज दिख जाती है ना कि भाई मार्केट ये दो रेंज के बीच में फंस रहा है, ऊपर का कोई लेवल आपको दिख जाएगा, नीचे का कोई लेवल दिख जाएगा, ये चीज़ दिखने में ऐसा हो सकता है दो घंटे लग जाते हैं, मतलब ग्यारह बारह बजे जाके क्लियर होती है कि मार्केट में एक रेंज बन रही है। तो जब भी रेंज क्लियर हो जाए ना, उसका ब्रेकआउट के तरफ मत जाया करिए। मतलब अगर मार्केट दोबारा या तिबारा कितनी बार भी इस लेवल के आसपास आता ना, मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस होता यहाँ से रिवर्सल ट्रेड करना का, ना कि ब्रेकआउट। जैसे ये लेवल देखो, ये लेवल देखो, ये लेवल देखो, तो मैं कब तक इसको ब्रेकआउट नहीं ट्रेड करूँ। जैसे ये ये कैंडल पूरी निकल गई ना, तो वैसे जब तक कोई कैंडल निकल नहीं जाती देन मार्केट रिट्रेस नहीं करता है, तब तक मैं यहाँ पर ब्रेकआउट्स वगैरह नहीं ट्रेड करने को देखता हूँ। तो पॉइंट नंबर वन है लुक फॉर रिवर्सल्स। कभी भी आपको अगर जोन दिखती है तो हमेशा रिवर्सल्स ढूंढने की कोशिश करिए, ना कि ब्रेकआउट। जब भी हम एक्सट्रीम एंड्स पर जाते हैं, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए। सेकेंड चीज़ क्या होता है कि जो यहाँ पर एक रेंज बनती है ना, अगर वो रेंज बहुत ज़्यादा नैरो है, मतलब मान लो आज की रेंज लगभग ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की थी, तो इसको मैं ट्रेडेबल रेंज मानता हूँ। तीन सौ पॉइंट की रेंज में हम आराम से सौ डेढ़ सौ पॉइंट कैप्चर कर सकते हैं, बट सम टाइम यही रेंज वन फिफ्टी, वन सेवेंटी या टू हंड्रेड पॉइंट की रहती है, तो दो सौ पॉइंट की रेंज में डेढ़ सौ पॉइंट निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो वैसी सिचुएशंस में मैं ट्रेड अवॉइड करता हूँ, और अगर करना भी हुआ तो कम क्वांटिटी में करता हूँ। ये तो हो गया मनी मैनेजमेंट के हिसाब से, लेकिन ज़रूरी चीज़ ये क्या है कि जब नैरो रेंज बनती है ना, तो वहाँ पर मैं ट्रेंड लाइंस को फॉलो नहीं करता हूँ, और ये कोशिश करता हूँ कि जो बीच में कोई सेटअप्स बन रहा है ना, मान लो ये रेंज है टॉप और ये रेंज है बॉटम, मतलब ये टॉप पॉइंट है और ये जो बॉटम लेवल है वो, और बीच में मुझे कोई सेटअप दिख रहा है ना, तो जनरली वो सेटअप्स मैं अवॉइड करने की कोशिश करता हूँ और चाहता हूँ कि मुझे सेटअप्स दोनों एक्सट्रीम रेंजेस पे ही दिखे, जो एक्सट्रीम एरियाज हैं वहाँ पर कोई सेटअप मिले तो मैं वहाँ ट्रेड करना ज़्यादा पसंद करता हूँ, अगर वो रेंज काफ़ी ज़्यादा छोटी रहती है तो। इसमें बीच में ना फंसो। इसका एक सिंपल तरीका मैंने आपको बता रखा है, जो भी रेंज बनता है उसका आप लो मार्क करो, उसका हाई मार्क करो और यहाँ पर फिब लगा दो। अगर आप फिब लगाओगे तो बीच में पॉइंट फाइव, ऊपर की तरफ मान लो आप पॉइंट सिक्स और नीचे की तरफ पॉइंट थ्री का एरिया निकल के आएगा। तो ये जो जोन बनती है ना, ये जोन हमारे लिए नो ट्रेडिंग जोन होती है, इसके बीच में हम कोई भी पोजीशंस नहीं बनाते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना होता है। तो यहाँ पर भी फिब वाली जो स्ट्रैटेजी हमने वीडियो में शेयर करी थी, मैंने आपको सब कुछ बता रखा वीडियो में, आप जाके देखो बस ये चीज़। तो यहाँ पर आप अगर ये काम करते हो तो आप बड़ी आसानी से ओवर ट्रेडिंग को भी अवॉइड कर सकते हो और ऐसे रेंजेस को भी अवॉइड कर सकते हो जहाँ आपको एक्सेसिव ट्रेड नहीं लेना होता है। ये हो गया हमारा सेकंड थर्ड पॉइंट। और उसके बाद एक पॉइंट, मतलब थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ कि जब ऐसी रेंजेस बनती है ना तो इंट्राडे में ट्रेंड लाइन ज़्यादा मत यूज़ किया करो। मतलब मान लो अगर ऐसी रेंज बन रही है, मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, वो भी फेक जा रहा था, मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी, थोड़ी मोमेंटम आ रहा है, फिर मार्केट रिवर्स कर जा रहा है। यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनाया तो एक ठीक ठाक मोमेंटम देखने मिल गई थी, बट जनरली ये मोमेंटम ठीक ठाक आपको इसलिए देखने मिली क्योंकि यहाँ पर जो रेंज था वो थोड़ा सा बड़ा था। अगर ये रेंज रेंज और छोटा होता ना तो ट्रेंड लाइंस की एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो इसलिए ध्यान रखो कि ट्रेंड लाइंस अगर आप ऐसे रेंज में यूज़ करते हो तो ये सोच समझ के यूज़ करना, ज़्यादा ट्रस्ट हमें हॉरिजॉन्टल लेवल्स पर ही करना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स थे। अगर आप चार्ट देखोगे तो सिंपल चार्ट बना था, जो लेवल्स हमने मॉर्निंग में डिस्कस किए थे सब डॉट टू डॉट फॉलो हो रहे थे, ये सारे लेवल्स फॉलो हो रहे थे। ऊपर की तरफ मार्केट निकला, यहाँ पर ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं हुआ, यहाँ पर भी कंसोलिडेशन बॉक्स सेटअप बना है और बड़ी तेज़ी से मार्केट नीचे की तरफ गिरा है। अगर सिमिलरली हम निफ्टी की बात करते हैं तो निफ्टी में भी सारे लेवल्स फॉलो हुए थे हमारे। ऊपर मैंने आपको ये लेवल देखा था, देखो यहाँ पर जाके पहले रुका, जब यहाँ पे फेक ब्रेकआउट दे रहा था तभी मैंने आपको कहा था, और फिर यहाँ पे एक फॉल भी आया था, यहाँ पे मार्केट पोल एंड फ्लैग जैसा पैटर्न बनाया, नीचे की तरफ आता है तो पूरा ब्रेकडाउन नहीं कर पाता है। टॉप से अगर आप यहाँ फिब लगाते तो ये, ये जो हमारा जोन था वहाँ तक आया था, यहाँ पर रुकता है, फिर ऊपर की तरफ जाता है, ब्रेकआउट दिखाता है। ये लेवल आपको दिख रहा है, ये भी मैंने मार्क करके दिया था जहाँ से एग्जैक्टली मार्केट घूम के नीचे आए। अगली बार जाता है तो फिर एक नया हाई लगाता है। तो बेसिकली इसमें एक एडवांस ट्रेंड लाइन बन रही थी, जो ऐसी ट्रेंड लाइन बनती है ना जहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस लेता है, इसको हम एडवांस ट्रेंड लाइन कहते हैं। और मान लो जैसे ये एक ट्रेंड लाइन बन रही है तो इसको हम सपोर्ट ट्रेंड लाइन कहेंगे, या फिर इसको हम मेन ट्रेंड लाइन कहते हैं, और इसको हम एडवांस ट्रेंड लाइन कहते हैं जहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा होता है। तो ये कुछ Price Action की बातें थी जो आज दिन भर में हुआ। अब कल की बातें कल सुबह एनालिसिस स्ट्रीम में करने वाले हैं, एट थर्टी पर स्ट्रीम स्टार्ट हो जाएगी, तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा। वीडियो पसंद आई, नॉलेजेबल लगी, कुछ सीखने को मिला तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। आपकी मर्जी, आप लाइक करो या ना करो, लेकिन सब्सक्राइब कर दोगे तो आगे भी नॉलेज का ऐसा फ्लो बना रहेगा। और अगर कोई स्पेशल feedback हो, कोई कमी रह गई हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।